अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। अब मुझे ये भी पता है कि ये sure event नहीं है कि आप शेयर करोगे ही करोगे, लेकिन मुझे ये भी पता है कि ये impossible event भी नहीं है कि आप इसको शेयर नहीं करोगे, राइट। कुछ लोग शेयर करेंगे, कुछ लोग नहीं शेयर करेंगे, तो ना तो ये sure event है ना ये impossible event है, राइट। तीन दोस्त मौसम को लेके कुछ डिस्कशन कर रहे थे और उन्होंने एक एक स्टेटमेंट दी। पहले ने ऊपर आसमान की तरफ देखा और बोला कि आज बारिश होगी। तो क्या आज बारिश होगी? इसकी क्या गारंटी आज बारिश होगी? हो सकता है ना हो, ओके। दूसरे ने देखा ऊपर और बोला आज बारिश नहीं होगी, हो सकता है हो जाए, राइट। तीसरा स्मार्ट था, तीसरे ने बोला कि मुझे लगता है कि आज या तो बारिश होगी या नहीं होगी। तो इसकी स्टेटमेंट तो भैया हर हालत में करेक्ट है, इसकी स्टेटमेंट में कुछ गड़बड़ है ही नहीं। या तो आज बारिश होगी या आज बारिश नहीं होगी। तो यानी कि इस बंदे ने जो इवेंट डिफाइन किया उसकी probability क्या है? हंड्रेड परसेंट। तो एक ऐसा इवेंट जिसके होने की probability वन हो, जिसके होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट हो, उस इवेंट को हम क्या बोलते हैं? Sure event. अब हम डाइस की एग्जांपल लेते हैं। तो मान लो मैंने एक इवेंट डिफाइन कर दिया कि डाइस को रोल करने पे वन से लेके सिक्स आए, तो ये तो गारंटीड है कि वन से लेके सिक्स आएगा, क्योंकि उसकी छः ही पॉसिबल आउटकम्स हैं, one two three four five six, और उन्हीं के बीच में से कुछ ना कुछ आएगा। तो यानी कि ये जो इवेंट मैंने डिफाइन किया, ये इवेंट क्या है? Sure event. और इसको हम सर्टेन इवेंट भी बोलते हैं, क्योंकि इस इवेंट के होने की probability क्या है? वन, क्योंकि सारी आउटकम्स one two three four five six सारी इसको सेटिस्फाई करती हैं। sure event को समझने का दूसरा तरीका क्या है कि एक ऐसा इवेंट, एक ऐसा इवेंट जिसकी फेवर में सारी पॉसिबल आउटकम्स हों, राइट। जैसे मैं दूसरी एग्जांपल लेता हूं कि मैं डाइस को रोल करूं और मैंने इवेंट डिफाइन कर दिया कि यहाँ ऑड नंबर आए या इवन नंबर आए, तो ये मेरा इवेंट है कि ऑड नंबर आए या इवन नंबर आए, तो ऑब्वियसली जो नंबर आएगा या ऑड होगा या इवन होगा, तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि जब भी मैं डाइस को फेंकूंगा ये इवेंट होगा ही होगा, राइट। दूसरी एग्जांपल, मैं डाइस फेंकूं और मैं बोलूं कि या तो प्राइम नंबर आए या प्राइम नंबर ना आए, तो अगेन जो नंबर आएगा या तो वो प्राइम नंबर होगा या प्राइम नंबर नहीं होगा। तो इसका मतलब फिर से मैंने एक ऐसा इवेंट डिफाइन कर दिया जिसके होने की probability क्या है? वन। गारंटीड है कि ये इवेंट हर एक्सपेरिमेंट में होगा ही होगा, जो भी आउटकम आएगी वो इसकी फेवर में ही होगी, राइट। दूसरी तरफ होते हैं impossible events. अब impossible events कौन से होते हैं? जब हम ऐसा इवेंट डिफाइन कर देते हैं जिसकी फेवर में एक सिंगल आउटकम भी नहीं होती। जैसे अगर मैं इसी डाइस की एग्जांपल लूं और मैं बोलूं कि मुझे सेवन या सेवन से ज़्यादा का नंबर मिले, तो डाइस पे होता ही एक से लेके छः तक का नंबर है, तो सात आ ही नहीं सकता। तो इसका मतलब इसकी फेवर में एक सिंगल आउटकम नहीं है, तो इसकी probability कितनी हो जाएगी? ज़ीरो। तो एक ऐसा इवेंट जिसके होने की probability ज़ीरो हो, उसको हम क्या बोलते हैं? Impossible event. एक और एग्जांपल लेता हूँ। मैच चल रहा है, क्रिकेट मैच, और मैं बोलता हूँ कि इंडिया भी जीते और ऑस्ट्रेलिया भी जीते, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि दोनों टीमें जीत जाएं। दोनों टीमें कभी जीत नहीं सकती, ड्रॉ हो सकता है, टाई हो सकता है, वो अलग बात है। लेकिन मैं बोलूँ कि इंडिया भी जीत जाए और ऑस्ट्रेलिया भी जीत जाए, दैट्स नॉट पॉसिबल. तो ये जो इवेंट मैंने डिफाइन किया, इस इवेंट के होने की probability क्या है? ज़ीरो। तो एक ऐसा इवेंट जो हो ही ना सके, जिसके होने की probability ज़ीरो हो, जिसकी फेवर में एक भी आउटकम ना हो, उसको हम क्या बोलते हैं? Impossible event. अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। अब मुझे ये भी पता है कि ये sure event नहीं है कि आप शेयर करोगे ही करोगे, लेकिन मुझे ये भी पता है कि ये impossible event भी नहीं है कि आप इसको शेयर नहीं करोगे, राइट। कुछ लोग शेयर करेंगे, कुछ लोग नहीं शेयर करेंगे, तो ना तो ये sure event है ना ये impossible event है, right. So that's it from this video. Keep watching Mathemafia.